है यह वाट्सप गाई वेलकम बैक एंड रिशव है और आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपनी एंड्रोइड टीवाइस कर लोक एकदम एंड्रोइड पी जैसा कर सकते हैं सब्सक्राइड इसका इस वेलकिषण. है अगल्रोइम एंडीटर शोर्ण्य पादी क्लाइड नहीं है यह लिए बाइनोड्र S1 आजर्ष ब्लाइड पीजियों पेसे लिए बिटा है ke शोरह ऩng Farm जड़ोऑ वह स्क्राइडट्य लीं? आपको दे दूंगा जो डिरेक्ली एंड्रोड की रोम से पोर्ट किया गया है तो आप उसको सिंपली डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हो लेकिन अगर आपके अंड्रोड वर्जन मुसली ओन मार्शमेलों में अवर्क नहीं कर रहा है तो आपको एडिशनल लिंक दूंगा इंड्रोड पी का ही है यहां पर सर्च बार और गूगल का बार दिखेगा लेकिन यहां पर आइकॉंस थोड़े चेंज हो सकते हैं तो आपको यहां पर पिक्सल आइकॉन पैक की एप्लिकेशन डूलोड करने की जरुवत पड़ेगी जो प्लेस्टोर की लिंक जो है डिस्क कर सकते हो आप यहां पर अपने एप्लिकेशन को सर्च कर सकते हो तो यहां पर अपने एप्लिकेशन को सर्च कर सकते हो तो यहां पर आपको सारे के सारे एंड्रोड पी के वाल पेपर मिल जाएंगे जो आपको गूगल पिक्सल में मिलते हैं तो आपको सिंप्ली कोई भी व वाल पेपर पे जाके अपने होम स्क्रीन या फिल लॉक स्क्रीन का वाल पेपर जैसे सेट कर देना है अब आप जैसा कि देख सकते हैं अब हमारा फोन कुछ एंड्रोइड पी जैसा ही दिख रहा है अब एंड्रोइड औरियो से अंड्रोइड पी में थोड़े चेंजेस आए हैं जब आप वाल्यूम कम करते थे तो आपकी नोटिफिकेशन की वाल्यूम और कॉल की वाल्यूम कम हो जाती थी लेकिन अब ये गूगल ने फिक्स कर दिया है अब डिरेक्टली आपके मीडिया की ही वाल्यूम फिक्स कम होती है और आप बाकी सेट कर सकते हैं तो आपको एक सिंपल ना अप्लिकेशन डाल लूट करनी ये फीचर को पाने के लिए जिसका नामे वाल्यूम स्लाइडर और अगर आपके एंड्रोइड डिवाइस में ये चल नहीं रही है तो मैं आपको एक औ इसको भी इंस्टॉल कर सकते हैं तो सिंपली इसे इंस्टॉल कर लीजे और इंस्टॉल करने के बाद ओपन कर ये और जिती भी परमिशन ये मांग रहा है उससे सब एक्सेप्ट कर लीजे तो ओवरले स्क्रीन की परमिशन को एक्सेप्ट कर लीजे डून डिस्टर्ब को अ यह डवल टेप से रिलेटेट तो आप इसे भी अन कर सकते हैं तो simply आपकी वह भी फिक प्रोब्लम फिक्स हो जाएगी now as you can see now the feature had been working and you can control your media volume notification volume and alarm directly from here which is very convenient in my opinion so you can just download this application from the description below so the next thing is the tones अब Android P की जित्ती भी tones आपको description में मिल जाएगी उनकी link आप directly download कर सकते हो यहापे notification tones ring tones और UI tones सब की link आपको मिल जाएगी तो आपको simply उन्हें extract कर लेना एक zip file होगी आपको extract कर लेना और extraction के बाद आप उन्हें notification tones ring tone केसे भी करके set कर सकते हैं so the next thing is the markup application अभी अप्लिकेशन की मदद से आप जैसे इस screenshot खीशते हो तो आप directly one click कर कर उसे edit कर सकते हो उस पर कुछ कर सकते हो so just download this application from the description so guys we have cover most of the feature of Android P but the feature which is still left is the status bar and the notification panel which we can't get without rooting our phone but अगर आप एक custom UI use करते हैं like MIUI या फिर कर Samsung की खुद की UI तो वहाँ पे आप एक theme install कर सकते हैं जो आपको कुछ हत्तक Android P का फील करा सकते हैं so you can download the theme from the MI theme store and if you are using Samsung then also you can download it from the theme store of Samsung and as you can see I have installed that theme and you can see UI as well but if you have any stock device you can use the material status bar pro application which means you can change the status bar and notification panel that's it for this video if you like a video then please like and subscribe and you tell me in the comment section what gonna be the name of Android P either it will be Pancake, Pie, Peanut Butter Cookie or Parleji and I will catch you in the next one in the next one